नमस्कार स्वागत है आपका पंजाब केसरी में NGT में सुमवार को एक याचिका दायर कर 4 नवंबर से 15 नवंबर के बीच राश्ट्रे राजधानी में वाहनों की और इवन योजना लागू करने के दिल्ली सरकार के फैसले को चुनौती दी गई है आदिवक्ता गौरफ कुमार बंसल द्वारा दायर याचिका में कहा गया है कि केंदिरे प्रदूशन नियंतरन बोड ने दिल्ली सरकार की वायू गुणवंता यानि और इवन योजना के प्रभाव का आकलन किया और ये पाया कि इस योजना के लागू होने के बाद से शहर में वायू की स्तिती और भी जादा खराब हो गई है याचिका में कहा गया जब CPCB और DPCC जैसे देश के शीष परियावरन प्रदूशन नियंतरन बोडो ने एक स्वर में कहा कि दिल्ली में सम विश्यम योजना 2016 की वायू प्रदूशन समस्या पर रोक लगाने में नाकाम रही थी ऐसे में अन्य देशों द्वारा किये गए महज एक अध्यन के अधार पर सम विश्यम योजना को दिल्ली सरकार का लागू करना ना सिरफ एक अभी प्राय है बलकि CPCB और DPCC जैसी संस्थाओं की साख पर निशाना भी है गौर तलब है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल ने 13 सितंबर को कहा था कि सम विश्यम योजना साथ सूत्री पराली प्रदूशन का कारे योजना का हिस्सा रहेगी राष्ट्य हरित अधिकरन यानि NGT ने सुनंबार को एक याचिका दायर कर चार नोहमबर से पंदर नोहमबर के रीच राष्ट्य राजधानी में वहानों की सम विश्यम यानि ओड इवन योजना लागू करने के दिल्ली सरकार के फैसले को चुनौती दी दरसल अधिवक्ता गौर्व कुमार बंसल दायर याचिका में कहा गया कि केंद्रिय परदुशन नियंतरन बोड ने दिल्ली की वायू गुणवत्ता पर योजना के परभाव का आक्रन किया और ये पाया कि इसके किर्यानवन अवदी में शहर की वायू गुणवत्ता इसके विशम योजना 2016 में वायू परदूशन की समस्या पर रोक लगाने में नाकाम रही थी ऐसे में अन्य देशों के लोगों द्वारा किये गए महज एक अध्यन के अधार पर सम विशम योजना को दिल्ली सरकार का लागू करना ना सिर्फ अपरिया है बलकि यह CPCB और DPCC जैसी स संस्ताओं की साख भी गिराएगा गौत अलब है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद के इश्रिवाल ने 13 सितंबर को कहा था कि सम विशम योजना साथ सूतरी पराली परदूशन पर कारियर योजना का हिस्सा है परतिक शर्मा के साथ दीपा कुमार की रिपोर्ट पंज झाल